Bigg Boss के घर में पहली बार हुई प्रियांकित के बीच में बड़ी बहस, जिसके साथ साथ बहुत सारी चीजें बाहर आती नजर आ रही हैं। चलिए आइए दोस्तों बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में। तो दोस्तों weekend ka vaar में अंकित को रियलिटी चेक दिया गया है और यहाँ पर मैक्सिमम घर वालों का ये मानना है कि प्रियंका अंकित को ओवरशैडो कर रही है और उस पर अपनी हुकूमत चला रही है और अंकित कुछ कर ही नहीं रहा। तो दोस्तों इसी बारे में प्रियंका जो है अंकित को समझाती नजर आई। प्रियंका ने अंकित से कहा कि देख तू अपने पॉइंट्स रखा कर, तू जैसा खुलकर मेरे साथ रहता है बाकियों के साथ भी रहे, उसमें क्या ही हो जाएगा। तो यहाँ पर अंकित कहते नजर आए कि चल ठीक है, तूने मुझे एडवाइस दी, अब इस पे आगे वर्क करना है या फिर नहीं करना है इस बारे में मैं सोचूंगा, तो इसमें नाराज होने वाली कोई बात नहीं है। उसके बाद दोस्तों हम फिर से देखते हैं कि दोनों में बहस होती है, जहां प्रियंका ये कहती पाई जाती है कि तेरा बिहेवियर जो है मेरी तरफ कभी भी अच्छा नहीं रहा है और जो भी चीज़ें रही है, जो भी था वो सिर्फ मेरी तरफ से ही रहा है, बाकी तेरी तरफ से कभी भी कुछ नहीं रहा है। मैं तेरा ये बिहेवियर उड़ारिया के टाइम पे भी इग्नोर कर देती थी क्योंकि मुझे तुझसे रोज़ मिलना होता था, और मैं तेरी स्माइल जो है इसको तेरे चेहरे पर हमेशा देखना चाहती थी क्योंकि मुझे अच्छा लगता था जब तू स्माइल करता है, तो मैं उसमें कोई दखल नहीं देना चाहती थी। लेकिन अगर यहाँ पर भी ऐसा ही रहा तो क्यों तू अच्छी खासी दोस्ती को खराब करने पे तुला है। हम यहाँ से बाहर चले जाएंगे तो मुंबई में कहीं और रहेगा, मैं कहीं और रहूंगी और हो सकता है शायद बात भी ना हो, तो अच्छी खासी दोस्ती को भी खराब मत कर। तो दोस्तों यहाँ पर प्रियंका जाने अनजाने बहुत सारी ऐसी चीजें कह गई हैं जिन्होंने बहुत से सवाल खड़े कर दिए हैं और प्रियांकित फैंस इन सवालों का जवाब भी जानना चाहेंगे। आप सभी को क्या है इस बारे में कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए।